तो वहीं आज से देश के कई इलाकों में लॉकडाउन के बीच धील मिल रही है लेकिन दिल्ली और महाराश्ट जैसे कुछ ऐसे राज्ये हैं जहां कोरोना संक्रमतों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है महाराश्ट में तो कुरोना ने अब तक का रेकॉर्ड ही तोड़ दिया है तो वहीं दिल्ली भी इस दौड में पीछे नहीं है दिल्ली और महाराश्ट में कुरोना का ब्रेक फेल दिल्ली में सामने आए कुरोना के 110 नए केस तो महराष्ट में कोरोना ने तोड़ा अब तक का रिकॉर्ड सामने आए 552 मामले देश में कोरोना का मीटर डाउन होने का नाम नहीं ले रहा ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि जैसे जैसे केंदर और राज्य सरकारों की तरफ से कोरोना पर कंट्रोल की कवायत तेज हो रही है वैसे वैसे कोरोना अपना विकराल रूप दिखाता जा रहा है सबसे पहले बात कर लेते हैं राजधानी दिल्ली की जो कोरोना कैपिटल में बदलती जा रही है आखिर हम ऐसा क्यूं कह रहे हैं ये आंकड़े इसकी गवाही दे नहीं है रविवार को दिल्ली में 110 नए मामले सामने आने के बाद अब कुल आंकड़ा 2000 के पार पहुँच गया है इन में से फिलहाल 1668 केस एक्टिव हैं यानी 290 मरीज कोरोना से रिकवर हो चुके हैं दुख की बात ये है कि इस महामारी के चलते अब तक 45 लोग अपनी जान गमा चुके हैं दिल्ली में पिछले 6 दिनों के आंकड़ों पर घुर करें तो आपको पता चलेगा कि कैसे दिल्ली में कोरोना के मरीजों की संख्या बढ़ी है 14 अपरेल को ये आंकड़ा 51 था 15 अपरेल को 17 कोरोना के मरीज पाए गए 16 अपरेल को 62, 17 अपरेल को 66, 18 अपरेल को 186 और 19 अपरेल को 110 कोरोना के नए मरीज सामने आए दिल्ली में अब तक 2003 कोरोना पॉजिटीव मामले सामने आ चुके हैं सबसे ज़ादा 186 मामले सिर्फ 18 अप्रेल को आये और इसके पीछे सबसे बड़ी वज़ा रही दिल्ली का जहागीरपूरी का इलाका 18 अप्रेल को जहागीरपूरी से एक ही परिवार के 31 लोग कोरोना पॉजिटिप पाए गए जिसने दिल्ली सरकार की भी नींद उड़ा दी इनमें 14 लोग की उम्र 20 साल के नीचे है और 6 साल का एक बच्चा भी कोरोना पॉजिटिप पाए गया है दरसल कोरोना के चलते इस परिवार की एक महिला की मौत हो गए थी जिसके बाद पूरा परिवार ही कोरोना से संक्रमित हो गया है दिली का जहांगीर पूरी इलाका कोरोना वाइरस का एक बड़ा होट स्पॉट बनकर सामने आया दरसल यहाँ पर एक ही इलाके के एक ही ब्लॉक से 31 लोग कोरोना से पॉजिटिव पाए गए जिन में से 26 लोग एक ही परिवार के हैं और 5 लोग उनके पडोसी है हम इस वक्त उसी इलाके के बाहर मौझूद है और यहाँ की तस्वीरे हम आपको दिखाते हैं कि पूरी बैरिकेटिंग यहाँ पर की गई है पूरे इलाके को पहले से ही सील किया जा चुका है लेकिन इसे सील किये जाने के बावजूद यहाँ पर कोरोना के संक्रमन के कल 31 मामले सामने आए इन सभी संक्रमित लोगों को नरेला के क्वारंटीन सेंटर में रखा गया है इनके संपर्ग में आए आस पड़ोस के 15 अन्य लोगों को भी कोरोना के संक्रमन का शक है इन सभी लोगों का कोरोना टेस्ट किया गया है और फिलहाल उन्हें आईसोलेशन में रखा जा रहा है सी ब्लॉक में करीब हमें 9 अप्रिल के असपास नियूज मिले थी कि वहां पर एक अंजुमन बीवी नाम की एक महिला की करोना की वज़े से मोत हुई है इसका कोई कॉंटक्ट स्ट्री नहीं मिल पा रहा था तो उसमें हमने एक महिला की मोत होने के बाद ही उसको तुरंथ हमने पूरे सी ब्लॉक में गली नमबर 1 से लेकर 10 जिसमें लगबग 1000 घर है उसमें हमने कंटेनमेंट किया था पूरा एरिया लॉकडाउन करके उसके अंद अलती की थी अपने पास के एक व्यक्ति के कोरोना पॉजिटिव होने के बावजूद इन सब ने उस व्यक्ति से उचित दूरी नहीं बनाई और नतीजा सब के सामने है तुगलकाबाद एक्स्टेंशन में कंटेनमेंट जोन बनाया गया है और यहां जब इंटेंसिव टेस्टिंग की गई तो 35 लोगों को कोरोना पॉजिटिव पाया गया है और अब इन सभी 35 लोगों को इस इलाके से क्वारिंटीन सेंटर लेके जाया जा रहा है यह रामलीला समितिक का पार्क है जिससे गुजरते हुए यह लोग सामने दिल्ली पुलिस की बस में सवार हो रहे हैं इस होट स्पोट की शुरुवात एक बुजर्ग के कोरोना पॉजिटिव पाय जाने से हुई थी फिर उनसे मिलने के लिए उनके बेटे के दो दोस्त आये इस तरह चार लोग संक्रमी थू तो गली नंबर 26 को कंटेनमेंट जोन घोशित कर दिया गया अब इस गली के 35 लोग कोरोना पॉजिटिव पाय गए हैं इनमें 6 महिने का एक पच्चा भी शामिल है तुगला का बाद अब दिल्ली का दूसरा सबसे बड़ा कोरोना होट स्पोट बन गया है ये सिर्फ लापरवाई का नतीजा है क्योंकि अगर एक भुजर्ग के कोरोना पॉजिटिव पाय जाने के बाद लोगोंने सिल्फ आइसोलेशन का सक्ती से बालन किया होता तो ये नतीजा न होता तो वहीं दिल्ली के तिलक नगर और तिलक विहार में 27 लोग कोरोना पॉजिटिव पाये गए तिलक विहार चौकी के एक कॉंस्टेबल के अलावा कुछ और पुलिस गर्मियों के पॉजिटिव पाये जाने की खबर है दिल्ली में कुल 89 कंटेन्मेंट जुन बनाए गए हैं जिन में तिलक विहार और तिलक नगर को भी शामिल कर लिया गया है अगर दिल्ली में कॉरोना मरीजों का आंकड़ा 2000 के पार है तो महराष्ट्र में ये संख्या 4200 के पार है यानि कोरोना का कहत झेलने के मामले में महाराश्ट्र अभी नंबर एक पर है रवीवार को महाराश्ट्र में 552 नए कोरोना पोजडिव केस सामने आने के बाद अब कुल मामलों की संख्या 4200 तक पहुँच चुकी है जबकि अब तक कुल 223 लोगों की मौत हो चुकी है अगर बात केवल मुंबई की करें तो यहां 135 नए मामले सामने आये हैं और 6 लोगों ने दम तोड़ दिया एक रहात की बात यह है कि मुंबई में रवीवार को 29 लोग रिकवर होकर घर जा चुके हैं अगर आख़ों की बात करें तो महराश्ट के कुल 42 कोरोना मामलों में अकेले मुंबई में 2798 मामले सामिल हैं मुंबई में जिन अस्पतालों में पेशेंट्स मिले हैं कोरोना के चाहिए महराष्ट में रवीबार को कुल 12 लोगों की कोरोना से मौत हुई जिन में 6 लोग मुंबई, 4 लोग माले गाउं और सोलापूर और एहमत नगर से एक-एक मौत के केस सामने आए मुंबई के धारावी की बात करें तो पिछले 5 दिनों में यहाँ कोरोना पॉजिटिव का आखड़ा 120 बार कर चुका है ऐसे में कल्यान वाडी और मुकुंद नगर जो कोरोना होट स्पोट के मामले में नमबर 1 और नमबर 2 पर है प्रशासन ने वहाँ कोरोना वोडिर्स की मुस्तैदीब बढ़ा दी है दिल्ली से गोनिका रोडा, पावन नारा और अभेपराशर के साथ संधीब जोधी और राजेश कुमार, इंडिया टीवी, मुंबाई